नमस्कार, JANMAT KI PUKAR में आपका स्वागत है। झुग्गियों पर DDA के बुलडोजर की कार्रवाई पर आपका हमला, बोले BJP को गरीबों से नफरत है। Delhi के कुछ इलाकों की झुग्गियों पर DDA के बुलडोजर चलाने पर आपके विधायक संजीव झा और प्रवीण कुमार ने BJP पर जमकर हमला बोला है। विधायक संजीव झा ने कहा कि भाजपा ने इतनी ठंड में जंगपुरा की झुग्गियों पर बुलडोजर चलाने की कोशिश की। एक तरफ प्रदूषण के कारण निर्माण बैन है, वहीं दूसरी तरफ घरों पर बुलडोजर चलाने का नोटिस दे दिया जाता है। Delhi में आप सरकार है, लेकिन सात सांसद भाजपा के भी हैं। झुग्गी वालों ने आपको वोट दिया है, फिर उनसे किस बात का बदला ले रहे हैं? सुनिए आगे दोनों विधायकों ने क्या कहा।
पर आ, आप सबसे बातचीत करनी थी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को गरीबों से नफरत है, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों से नफरत है और लगातार भाजपा के लोग झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों के साथ दोहरा रवैया, उनकी झुग्गी झोपड़ी उजाड़ने का काम करती रही है। याद याद होगा आपको कि इसी समय में दिसंबर जनवरी के समय में ओखला में 2022 में झुग्गी झोपड़ी तोड़ा गया, लोगों के आशियाने उजाड़े गए। उसके विरोध करते हुए हमारे विधायक अमानत भाई को जेल भेजा गया था। गोविंदपुरी में आपको याद होगा कि DDA झुग्गी तोड़ने गई थी, गया था। उस समय में हमारे वहाँ की विधायक जो अभी मंत्री भी हैं आतिशी जी गई, उनका विरोध किया, फिर कोर्ट से स्टे लेकर के आया। कस्तूरबा नगर में पाँच महीना पहले, पहले आपने देखा कि DDA ने झुग्गी तोड़ा। बसंत विहार के इलाके में किस तरह से झुग्गी तोड़ा गया आप सबके सामने है। तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों को, भारतीय जनता पार्टी को, उनके नेताओं को आखिर झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों को गरीबों से इतनी नफरत क्यों है। कल का वाकया है, अब ठंड होने लगी है। एक तरफ जहां Delhi सरकार सड़क पे रहने वाले लोगों के लिए कैंप बना रही है, दूसरी का शेल्टर हाउस बना रही है कि ताकि कोई सड़क पे ना सोए, वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी जंगपुरा के एक इलाके में कल बुलडोजर चलाने की कोशिश करी। हमारे वहां के विधायक प्रवीण भाई हमारे साथ हैं, विस्तार से वो बताएंगे कि किस तरह से वहां के लोगों को आशियाने की उजाड़ने की कोशिश की गई थी।
जानकारी यह मिल रही है कि वो जो झुग्गी जहाँ बसा हुआ है उसको डूसिब ने नोटिफाई किया है। तो केंद्र सरकार ने दो व्यक्तियों को पार्टी बना करके डूशिब ने जो नोटिफाई किया उसको पार्टी नहीं बनाया, और फिर कोर्ट से ऑर्डर आया कि झुग्गी को डेमोलिश किया जाए। मजे की बात यह है, जैसा मैंने पहले कहा, चूंकि पार्टी डूशिब थी, Delhi सरकार थी, पार्टी बनना चाहिए था, लेकिन जानबूझकर पार्टी नहीं बनाया गया। ये जैसे ही जानकारी हमारे उस क्षेत्र के विधायक प्रवीण भाई को मिला, प्रवीण भाई डूशिब को लेकर कोर्ट गए। डूशिब ने ये कहा कि चूंकि ये क्लस्टर नोटिफाइड है तो ऐसे नहीं टूट सकता। दूसरा, अभी प्रदूषण को लेकर के बैन लगा हुआ है, ग्रैप के अलग-अलग फेजेस के बैन हैं। एक तरफ हम ये कह रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन बैन है, दूसरी तरफ डेमोलिशन के लिए एग्जम्पशन ले आया जाता है। तो मुझे ये लगता है कि इतनी अर्जेंसी केवल इसलिए है क्योंकि वो ना चाहते हैं, भारतीय जनता पार्टी नेता ये नहीं चाहते हैं कि Delhi में कोई गरीब रहे, Delhi में झुग्गी में रहने वाले लोग Delhi में झुग्गी ना रहे। ये पूरी कोशिश भारतीय जनता पार्टी करती रही है। मुझे लगता है ये बेहद शर्मनाक है। मैं ये मानता हूं कि Delhi में आम आदमी पार्टी की सरकार है, पर सात सांसद आपके भी हैं, भारतीय जनता पार्टी के भी हैं। मैं उन सभी सांसदों से कहना चाहता हूं कि उस झुग्गी में रहने वाले लोगों ने आपको वोट किया है, तो आखिर आप उससे कौन सा बदला आप ले रहे हो? थोड़ी सी मानवता होना चाहिए। एक तरफ जैसा मैंने पहले कहा कि Delhi सरकार तो जिसके घर उजरे हैं, जो सड़क पे है, उसको रहने के लिए शेल्टर हाउस दे रही है। दूसरी तरफ आप जिसके बने बनाए आसियाने हैं उसको ठंड के मौसम में उजाड़ रहे हो। मुझे लगता है ये तो मानवता के भी खिलाफ है। तो मैं ये निवेदन करता हूं कि इस तरह से आप अपना रवैया गरीबों के खिलाफ ना रखें, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों के खिलाफ ना रखें, और इस डेमोलिशन को इमीडिएटली रोका जाए। हमारे बीच प्रवीण भाई हैं, वो विस्तार से बताएंगे कि किस तरह से जंगपुरा के उस इलाके के गरीबों की आशियाने उजाड़े जा रहे हैं। मैं प्रवीण भाई से निवेदन करता हूं कि विस्तार से बताएं।
अभी जैसा कि संजीव जी ने बताया, ये केस जो है वो सुंदर नर्सरी डीपीएस स्कूल के पीछे एक जेजे क्लस्टर है। वो जेजे क्लस्टर डूसिप की जो 675 जेजे क्लस्टर जो नोटिफाइड है, जिसको केंद्र सरकार ने भी माना है, दिल्ली सरकार ने भी माना है और डूसिप कई समय से वहां पे सर्विसेज देती हैं। और इन 600 675 क्लस्टर्स में से 223 नंबर का क्लस्टर जो है वो डीपीएस मथुरा रोड सुंदर नर्सरी का आता है। उसमें करीबन 216 झुग्गियां जो है, मकान जो है वो डूसिप में रजिस्टर है और पॉलिसी के तहत आते हैं, जिन्हें भी बिना रिहेबिलिटेशन के विस्थापित नहीं किया जा सकता। ये केस जो है वो 2019 का है, जो दो पार्टियां जब कोर्ट में गई उस दौरान कोर्ट के द्वारा, क्योंकि वो जमीन जो है वो एलएनडीओ की है और कोर्ट द्वारा एलएनडीओ को डायरेक्ट किया गया इंक्रोचमेंट रिमूवल के लिए, लेकिन कोर्ट ने साफ तौर पे पहले भी कहा था 2019 में, और कल भी जो कोर्ट का जो निर्णय आया उसमें भी पूरी तरीके से उस कोर्ट ने साफ कर दिया, हाई कोर्ट ने, कि गवर्नमेंट पॉलिसी जो है उसे नजरअंदाज नहीं किया जाए और गवर्नमेंट पॉलिसी जो है वो धरातल पे इंप्लीमेंट हो और उसके हिसाब से काम हो। ये देखिए, इसमें साफ तौर पे जो है इस ऑर्डर में लिखा हुआ है, ये कल का ऑर्डर है, साफ तौर पे इसमें लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट पॉलिसीज को जो है वो ध्यान में रख के रिमूवल किया जाए। लेकिन उसके बावजूद भी कल डिमोलिशन एक्टिविटी वहां पे एलएनडीओ द्वारा शुरू कर दी गई और जब कोर्ट ने वर्बल ऑर्डर भी कर दिया था, कल ही के दिन वर्बल ऑर्डर भी कर दिया था कि आज सुबह साढ़े दस बजे तक वहां पे रिमूवल नहीं किया जाए, तब भी साढ़े तीन बजे कोर्ट ने ये वर्बल ऑर्डर किया और उनके वकील को ये बताया कि ये जो है वो यहां से इंक्रोचमेंट जो है वो रिमूवल जो है आज साढ़े दस बजे तक मतलब किया जाए। लेकिन उसके बावजूद भी लगातार एलएनडीओ के अफसर वहां पे खड़े थे, सारा डिपार्टमेंट खड़ा था और एलएनडीओ के अफसर जो है वो चिन्हित करके वहां पे मकान तोड़ रहे थे। कल भी जो है ये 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 कोर्ट के ऑर्डर्स का वायलेशन है, ये पूरी तरीके से कंटेम्प्ट है कि वहां एलएनडीओ के, और जब मैंने वहां पे ग्राउंड पे जाके पूछा और वहां पे जब ये ऑर्डर दिखा के उनकी डिमोलिशन एक्टिविटी रुकवाई, तब मैंने उनसे पूछा कि आपके पास वकील साहब का फोन नहीं आया, क्योंकि जज साहब ने उसी टाइम जो है वकील को बोला था कि आप ये जो है ग्राउंड लेवल पे बताएं कि अभी जो है आज साढ़े दस बजे तक के लिए ये आ, ये डिमोलिशन एक्टिविटी रोक दी जाए। तब उन्होंने मुझे कहा कि हाँ मेरे पास कॉल आ गया है, लेकिन बावजूद उसके जो है उन वो लगातार बुलडोजर चलाता रहे एलएनडीओ के ऑफिसर्स जो वहां पे मौजूद थे। ये पूरी तरीके से कंटेम्प्ट भी और ये इंटेंशन भी दिखाता है किस तरीके से केंद्र सरकार चिन्हित करके यहां से Delhi से और पूरे देश भर से गरीबों को खत्म करना चाहती है, उनके आशियानों को उजाड़ना चाहती है। पहले कहते थे ये जहां झुग्गी वही मकान मोदी सरकार का बहुत बड़ा कैंपेन था, लेकिन आज की डेट में आज जो है मोदी सरकार जो है पूरी तरीके से गरीबों के खिलाफ है, पूरी तरीके से गरीबों के मकानों को उजाड़ना चाह रही है, मकानों को तहस नहस करना चाह रही है। जिस तरीके से अभी जो है वो Delhi में पॉल्यूशन इतने लेवल पे है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है ये एग्जेम्पशन फाइल करते हैं। क्या इनके इन Delhi के लोगों की सांसों की परवाह नहीं है? क्या ना इन्हें Delhi के लोगों की सांसों की परवाह है, ना इनके मकानों की परवाह है? ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो गरीबों के आशियाने को उजाड़ना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि जो यहाँ पे कोर्ट ने जो ऑर्डर किया है वो पूरी तरीके से कोर्ट का ऑर्डर जो है वो जमीन पे इंप्लीमेंट होना चाहिए। जो इसमें गवर्नमेंट पॉलिसीज जो वर्ड जो है जो लिखा हुआ है, क्योंकि विस्थापन जो है वो DDA को करना है, एलएनडीओ की लैंड है, विस्थापन जो है वो DDA को करना है। और DDA जो है अभी तक इन्होंने विस्थापन की पॉलिसी नहीं बनाई और ना ही ड्यूसिप के नोटिफाइड क्लस्टर जो है उसके बारे में बुला के कोई मीटिंग करी। तो हम ये चाहते हैं कि एलएनडीओ जो है वो ड्यूसिप के अधिकारी को बुलाए और जो नोटिफाइड क्लस्टर है, जो झुग्गियां नोटिफाइड है, जो झुग्गी जो है वहां पे इस क्लस्टर में मौजूद है, जो उस लिस्ट में मौजूद है, उन्हें पूरी तरीके से सेव किया जाए, क्योंकि ये गरीबों के साथ नाइंसाफी है। जो कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद जो है लगातार वहां पे डिमोलिशन जो है वो यहाँ पे चल रहा है। लेकिन हमारे वकील जो है पूरी तरीके से आम आदमी पार्टी सरकार के वकील वहां पे मौजूद है, डूसिप के वकील मौजूद है, Delhi सरकार के स्टैंडिंग काउंसिल मौजूद है, जो लगातार इस केस को जो है वो कोर्ट में लड़ रहे हैं और अंतिम सांस तक लड़ते रहेंगे। आम आदमी पार्टी पूरी तरीके से गरीबों के आशियानों को बचाने के लिए, उनके हक की लड़ाई लड़ने के लिए हमेशा तैयार है। और हम चाहते हैं कि इमीडिएटली जो है वो इन गरीबों के साथ जो है वो नाइंसाफी ना हो और इनके इनका डिमोलिशन जो है, इनके आशियाने को उजाड़ा ना जाए और एलएनडीओ पूरी तरीके से वो केंद्र सरकार इसके लिए जिम्मेदार है और इन जिम्मेदारी लेनी चाहिए। अभी तक करीबन जो है वो 25 करीब मकान जो है वो तोड़े जा चुके हैं, जिसमें से ये 216 जो नोटिफाइड है उसमें से कई ऐसे मकान हैं जो नोटिफाइड वाले में से हैं। और एक और इसमें खास बात यह है कि जो हमारा एप्लीकेंट था, जिनके द्वारा जो है वो केस डाला हुआ था हाई कोर्ट में, उसका मकान भी तोड़ दिया गया। और मुझे तो लगता है कि वो जानबूझ के इंटेंशनली किया गया है, ताकि जो है वो अपने कोर्ट को अपनी बात ना बता सके और कोर्ट में प्रेजेंट ना हो सके। ये इसके पीछे भी बहुत बड़ी साजिश है।
देखिए, आप बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जल बोर्ड में जो मेंटेनेंस के इवन काम हैं मान लीजिए कहीं कोई गंदा पानी आ रहा है और पाइप लीक है और पाइप को ठीक कराना है, उसके तक के पैसे फाइनेंस सेक्रेटरी रोक कर बैठा हुआ है। मेरे अपने इलाके की बात करूं कि बहुत सारे इलाकों में गंदे पानी की समस्या आ रही है। अब उसको कहीं रिपेयर करना है, कहीं पाइप छोटे छोटे चेंज करने हैं, वो सारे काम ऐसे के पड़े हुए हैं। तो फिर लोगों को गंदा पानी पीने पर मजबूर होना पड़ेगा। मुझे लगता है ये अत्यंत हास्यास्पद है और राजनीति को इतने नीचे लेवल तक ले जाना, जिससे Delhi की जनता से बदला लेना, मुझे लगता है ये बेहद शर्मनाक है। और इस तरह के करतूत से मुझे लगता है कि Delhi वालों का नुकसान हो रहा है। आप हमसे बदला लो, Delhi वालों से क्यों बदला ले रहे हो? इसी Delhi वालों ने आपको भी सात सांसद दिए थे। तो मुझे लगता है कि ये बेहद चिंता की बात है। आ, मैं यही एलजी साहब से निवेदन करता हूं कि आ, आप इस सरकार के मुखिया हैं और इसको इमीडिएटली इसको संज्ञान में लेकर फाइनेंस सेक्रेटरी को निर्देश दें, ताकि ये जो बड़ी समस्या उभर करके एक दो दिन में आने वाली है उससे Delhi वालों को शांति मिले।
जिम्मेदार कौन है इस पूरी बड़ी समस्या के लिए?
अब फाइनेंस सेक्रेटरी अगर पैसे लेकर बैठा है, पैसे फाइनेंस सेक्रेटरी को देना ऐसा नहीं है। बड़ा आश्चर्य है कि जल बोर्ड में पैसा नहीं है, ऐसा नहीं है। पहले कंसोलिडेटेड फंड होता था, उसको हेरवाई बांट दिया गया और अब ये कह रहे हैं हम पैसे नहीं देंगे। सारा डिमांड वहां पर बैठा बना के दे दिया गया है, उसके बाद फाइल लेकर बैठे हुए हैं। तो इसका जिम्मेदार फाइनेंस सेक्रेटरी है। और मैं तभी मैंने कहा कि मैं देखिए, राजनीति ऐसा ना करो जिससे लोग प्रभावित हो जाएं, लोगों को नुकसान हो, Delhi की जनता गंदा पानी पिए, मुझे तो ये ठीक नहीं है। तो इसीलिए एलजी साहब इसको इमीडिएट संज्ञान लें और इसको फाइनेंस सेक्रेटरी को निर्देश दें, जो डिमांड आया है जल बोर्ड से उसको इमीडिएटली रिलीज करें, ताकि ये समस्याएं अचानक उत्पन्न हो गई है उससे निजात मिले। बड़ा आश्चर्य है, जांच होनी चाहिए ना। मैं कहता हूं कि हवाबाजी है तो जांच करके पता करो। आप आ, उसको कॉग्निजेंसी नहीं ले लोगे तो फिर तो लोग जान कहेगा ना कि आप बायस्ड हैं। मैं कहता हूं वो बेसलेस है, जांच तो होनी चाहिए ना, जांच तो कर लो। तो ये अपने आप में दर्शाता है कि किस तरह का ये कॉल्यूजन है।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।